जय हिंद दोस्तों। तो देखो फ्रेंड्स, आज यहाँ पर हम बातचीत करने वाले कि हमारा जो इंडियन एक्सचेंज Wazirx कितना Safe है और उसके रिलेटेड जो न्यूज़ अपडेट है उसके बारे में बातचीत करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर बातचीत करें तो Binance ने यहाँ पर Wazirx का जो ऑप्शन था, ट्रांसफ़र का ऑप्शन था, हम फ्री में Cryptocurrency को ट्रांसफ़र Binance से Wazirx में कर सकते थे, वो ऑप्शन को इसने रिमूव कर दिया है। तो देखो पहले हम यहाँ पर जैसे फंडिंग पर क्लिक करते हैं ट्रांसफ़र पर, तो यहाँ पर हमें Wazirx का ऑप्शन देखने को मिलता। अब कहीं भी आपको Wazirx का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि यहाँ पर Binance ने ईजिली इसको रिमूव कर दिया है। फिर यहाँ पर आगे बातचीत करें तो यहाँ पर आप Wazirx से ट्रांसफ़र करते हो किसी भी फंड को, तो यहाँ पर विड्रॉ पर क्लिक करेंगे तो जिन जिन लोगों ने पहले से कनेक्ट किया हुआ है Binance एंड Wazirx को, तो Binance का अभी भी ऑप्शन आ रहा है। बट यहाँ पर प्रॉब्लम एक बात का है क्योंकि अब ये लोग फीस ले रहे, मतलब काफ़ी दिनों से ले रहे, ये भी मुझे कवर कराना था कि अब यहाँ पर आपका फीस है वो कटेगा। कम से कम यहाँ पर देखो एक डब्ल्यू आर एक्स कट रहा है, आपको यहाँ से डब्ल्यू आर एक्स को Binance में डायरेक्ट ट्रांसफ़र करना है, तो यहाँ पर एक W R X token cut रहा है। अब यहाँ पर आगे बातचीत करेंगे, एक ट्वीट किया है Nischal Shetty जी ने, Wazirx के फाउंडर है उसने, तो वो भी एक बार कवर कर लेते हैं। तो यहाँ पर निश्चल जी ने ट्वीट में ये बताया कि क्यों सेंट्रलाइज एक्सचेंज में फंड रखना चाहिए। तो यहाँ पर इसने बताया है, सबसे पहले रिस्क बताया है कि यहाँ पर प्राइवेट वॉलेट में आप for example Trust Wallet, MetaMask में आप फंड रखते हो, या तो आप कीज लूज कर देते हो तो आपको कोई हेल्प नहीं करेगा, सीधी सी बात है, कोई हेल्प नहीं करेगा। आप कहीं की को खो देते हो क्योंकि पूरा फंड की पर चलता है, वो वॉलेट की हमें कहीं लिख के रखनी पड़ती है, या तो की कहीं चोरी हो जाती है, किसी के हाथ लग जाती है तो भी आपको कोई नहीं बचाएगा, वहाँ पर आपका फंड लूज हो जाएगा। दूसरी यहाँ पर उसने बात की हार्डवेयर वॉलेट के बारे में, तो हार्डवेयर वॉलेट बहुत महंगा होता है, आठ हज़ार रुपये से तो स्टार्ट होता है। अब बहुत कम Cryptocurrency रखते हैं, वो लेने के लिए पॉसिबल नहीं है, तो इसलिए सेंट्रलाइज एक्सचेंज बिल्कुल ज़रूरी है। उसके बाद देखो यहाँ पर फिजिकल लॉस होता है यहाँ पर हार्डवेयर डिवाइस में, तो ये भी एक मामला हमें देखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर भी रिस्क है। बट सेंट्रलाइज एक्सचेंज में एक ही डर है कि वो एक्सचेंज या तो बंद हो जाए या तो भाग जाए, तभी प्रॉब्लम है। बट जो एक्सचेंज बंद हो जाता है, कोई बड़ा एक्सचेंज बंद होता है तो उस पर केस होता है, केस होता है और उस पर केस चलता है और हमारा क्रिप्टो वापस आने की उम्मीद बहुत ज़्यादा रहती है। तो Wazirx का क्यों यूज़ करें, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने प्रीवियस Video में नेगेटिव डाला था कमेंट। मैं उन लोगों को कहना चाहता हूँ, मैंने क्यों बताया कि Wazirx अच्छा है, हम क्यों मैंने वो अच्छा कहा, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों को ओनली Wazirx यूज़ करना आता है और दूसरे एक्सचेंज का नेम ही नहीं सुना है। जैसे शुरू शुरू में आए, एप्लीकेशन देखा, Wazirx को डाउनलोड किया और वहाँ पर क्रिप्टो बाय किया। अब जैसे हम डराएंगे कि ये हो जाएगा, भाग जाएगा, ये भागने वाला तो है नहीं, ऐसा तो काफ़ी बार हुआ है। और ये मार्केट गिराने के लिए भी ये दोनों सामने सामने लड़ सकते हैं, निश्चल और सीजेड। तो नए लोग क्या है कि लॉस में Cryptocurrency को सेल आउट ना करें, इसलिए मैं पॉजिटिव बोलता हूँ। फिर आपकी मर्जी है, जो कमेंट में डालना है डालो, मैं आपके हित के लिए यहाँ पर Video बनाता हूँ। और मेरा चार साल का एक्सपीरियंस है क्रिप्टो इंडस्ट्री में, लास्ट चार सालों से मैं क्रिप्टो इंडस्ट्री में हूँ, तो मुझे पता है कि काफ़ी बार ये ऐसा सब कुछ हो जाता है, बट ये ट्रस्टेड एक्सचेंज भागना वागना ये थोड़ा दूर की बात है। अब यहाँ पर आगे बातचीत करेंगे Wazirx Safe है या नहीं है।
तो सबसे पहले यहाँ पर यूज़र के बारे में बातचीत करेंगे तो डाउनलोड देखा था टेन मिलियन प्लस इसके यूज़र है, मतलब यूज़र बहुत ज़्यादा है। इंडिया में नंबर वन एक्सचेंज बोले तो Wazirx Exchange है। अब मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि आप एक ही एक्सचेंज में फंड रखो, Wazirx Safe है। बहुत आप कम इन्वेस्टमेंट करते हो, दस हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये, एक लाख रुपये तक, उससे ज़्यादा आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो मल्टीपल एक्सचेंज का यूज़ करो। एक एक्सचेंज में फंड नहीं रखना चाहिए, मल्टीपल एक्सचेंज में रख दिया है फंड तो ज़्यादा फंड आपका एक साथ कभी नहीं फंसेगा। तो आप लोग दस हज़ार बीस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो डरना बंद करो और Wazirx में आप अपना फंड सेफली रख सकते हो। ऐसे कुछ होता तो नहीं है, बट ये ब्लैक स्वान इवेंट किसी को नहीं पता है कि ये इवेंट कब आ जाए। एक्सचेंज के साथ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। जैसे Wazirx ने सपोर्ट तो पहले से अच्छा किया है, उसका फाउंडर मार्केट में है, सपोर्ट करते आ रहे हैं पहले से, बहुत बढ़िया सपोर्ट किया है, तो मैं इसलिए कह सकता हूँ कि Wazirx में हम फंड रख सकते हैं। बट आप मल्टीपल ऑप्शन चूज़ करो, Wazirx में भी रखो, एक लाख रुपए से ज़्यादा फंड है आपके पास, Binance को रखो, Huobi को रखो, गेट डॉट आई ओ को रखो, कितने सारे एक्सचेंज है, वहाँ पर उतना ज़्यादा खर्चा नहीं होता है ट्रांसफ़र करने में। और ट्रांसफ़र करना आपको नहीं आता है तो उसके बारे में Video बिल्कुल आएगा, क्योंकि मेरा काम है आप लोगों को एजुकेट करना, एजुकेशन देना, और मेरा हॉबी है कि मैं लोगों को कुछ सिखाऊँ। पहले से मेरा हॉबी है कि मैं कुछ सिखाऊँ, तो मैं क्रिप्टो इंडस्ट्री में आया और सभी लोगों को मैं नॉलेज प्रोवाइड करता हूँ, और मुझसे कोई गलती होती है तो कमेंट में बता सकते हो। Good bye.